हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का दिसंबर 2021 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का बेनिफिट होता क्या है, अगर हम इसके बारे में बात करें तो एक जो सबसे बड़ा बेनिफिट है क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का कि किसी भी क्वेश्चन का जो एक पैटर्न होता है कि किस तरीके से एग्जाम में पूछा जा सकता है क्वेश्चन, वो हमें समझ में आता है। दूसरा बेनिफिट ये रहता है कि अगर हम क्वेश्चन पेपर को स्टडी कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते हैं कि किस तरह से आंसर हम लिख सकते हैं। और आंसर राइटिंग लिखने का मतलब क्या होता है कि कम शब्दों में हम कितना अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं, जो वर्ड लिमिट है क्या हम उसको अचीव कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, और एक आंसर के अंदर में हमें कितने नंबर मिल सकते हैं, एक टारगेट हम सेट कर पाते हैं। नॉर्मली अगर आप MA History के स्टूडेंट हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो एक क्वेश्चन के अंदर में नॉर्मली आपको टारगेट कितने का सेट करना चाहिए, तो 16 प्लस का आपको टारगेट लेके चलना चाहिए। तो इसके लिए भी क्या होता है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तीसरा चीज़, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का हमारा बेनिफिट क्या रहता है कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक लिस्ट बनता चला जाता है कि ये वाला क्वेश्चन क्या है, बार बार आ रहा है एग्जाम के अंदर में और इस तरीके से पूछा जा रहा है तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। चौथा चीज़ क्या रहता है कि एक रिपीटेड क्वेश्चन का भी लिस्ट बन जाता है कि भैया ये वाला जो क्वेश्चन है बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है, आगे भी रिपीट हो सकता है, ठीक है, तो इसका एक रिपीटेड क्वेश्चन का लिस्ट बनता हुआ चला जाता है। जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट अगर बात करोगे क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हो तो क्या बेनिफिट मिलेगा, तो फर्स्ट और सेकंड बेनिफिट से बढ़कर कुछ नहीं होता, क्योंकि हमें क्वेश्चन पेपर का पैटर्न समझ में आना चाहिए। क्वेश्चन पेपर किस तरह का है, जो उसके अंदर में क्वेश्चन पूछे गए हैं, पुटअप किए गए हैं, वो किस तरह का है। अगर क्वेश्चन के पैटर्न समझ में आ गए तब आप आंसर लिख पाओगे। आंसर फिर कैसे लिख पाओगे, जब तक आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं करते, आप अच्छे से आंसर एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे। तो दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है जब हम क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे The e nub की तरफ से मैं आप सभी व्यूवर्स को एक सजेशन भी देना चाहूँगा, आपको The e nub की एक वीडियो को जरूर देखना चाहिए जिसके अंदर में MA History के सभी सब्जेक्ट के MHI 1 से लेकर MHI 10 तक के लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो सॉल्व करके डाली गई है। आप उन वीडियोस को जरूर देखें, ठीक है। उन वीडियोस के अंदर में पिछले 5 साल के क्वेश्चन पेपर को उठाया गया है, ठीक है, उनको सॉल्व किया गया है, एक प्रॉपर तरीके से किस तरीके से आप आंसर लिख सकते हो, कितना आंसर लिख सकते हो, उसको बताया गया है। आप अगर उस वीडियो को देखते हो तो आपका जो syllabus है ईजिली 90% कवर हो जाएगा without any help of any book, ठीक है। बट आपको उसको देखना पड़ेगा पूरा। उसके लिए देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, The e nub का मेंबरशिप लेना पड़ेगा 59 रुपीज़ का, जिसके बाद आप उस वीडियो को देख पाओगे। तो आप उन वीडियोस को जरूर देखें। आप अच्छे नंबर लाने के लिए आप उन वीडियोस की मदद से बहुत अच्छे तरीके से आप अपने एग्जाम को कर सकते हो। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। तो दोस्तों सिंपली मेरे पास एक क्वेश्चन पेपर है जो मैंने IGNOU की साइट पे से डाउनलोड किया है, जून 2021 का है और दिसंबर 2021 का सॉरी। और इससे पहले भी मैंने कई सारे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवा चुका हूँ, तो उन वीडियोस को भी देख लीजिए जिससे आपको हेल्प मिलने वाली है। हमारे बुक का नाम क्या है, तो भारत में नगरीकरण। भारत के अंदर में नगरीकरण व्यवस्था किस प्रकार का है, नगर जो बना, नगर का जो स्वरूप था वो किस प्रकार से विकसित हुआ, कैसे टाइम के साथ में परिवर्तित होता चला गया, उसके बारे में यहाँ पे हम स्टडी करते हैं। क्वेश्चन पेपर के अंदर में टोटल जो हमें टाइमिंग मिलती है सॉल्व करने की, 3 घंटे की टाइमिंग है, 100 नंबर का पेपर है, पर क्वेश्चन का आपको टारगेट लेके चलना है, 16 प्लस का नंबर का टारगेट लेके चलना है।
अगर आप अच्छे नंबर लाना चाहते हो तो कम से कम आपको 60 नंबर लाने पड़ेंगे अच्छे नंबर के अंदर में, और बहुत अच्छे के लिए तो 18 प्लस रहेंगे तभी आप आपके बहुत अच्छे बनेंगे, ठीक है। पूरे question paper के अंदर में जो एक चीज़ है जिसको आपको फोकस करना है और कभी नहीं भूलना है आंसर लिखते समय, 500 वर्ड के अंदर में ही आपका आंसर होना चाहिए। इस बात का ध्यान जरूर रखना कि 500 वर्ड से कम लिखोगे तो भी नंबर नहीं मिलेंगे, ज़्यादा लिखोगे तो भी नंबर नहीं मिलेंगे। तो आपको एग्जैक्ट 500 वर्ड जो राउंड ऑफ में होते हैं वो वहाँ पे क्लियर करने होंगे, उसके बाद ही आपको अच्छे नंबर मिल पाएंगे। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में क्या-क्या चीज़ें किस तरीके से रखी गई हैं। जो हमारा पहला क्वेश्चन आता है, बात करते हैं मोहनजोदड़ो के नगर के विन्यास के बारे में। एक नगर बनता है, उसका ब्लूप्रिंट होता है, ठीक है, लेआउट होता है कि किस तरह का नगर है, ठीक है, तो नगर था किस प्रकार का उसके बारे में हमें बताना है, ठीक है, उसका विवरण देना है। तो एक क्वेश्चन तो ये आ गया, और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बताया गया जो सार्वजनिक स्थापत्य है, ठीक है, जो सार्वजनिक स्थल थे, ठीक है, जो अलग अलग तरह के सार्वजनिक स्थल, सार्वजनिक स्थल कौन से होते हैं, जिस पे किसी एक व्यक्ति का अधिकार ना हो, पर्सनल ना हो कि भैया ये मेरा पर्सनल स्विमिंग पूल है, ऐसा ना हो, ठीक है। तो इस जो मोहनजोदड़ो की बात करो, हड़प्पा सभ्यता की बात करो, तो वहाँ पे क्या था, ज़्यादातर जो जगह थे वो सार्वजनिक स्थल के अंदर में आते थे, जैसे स्नानागार हो गए, ठीक है, भंडार गृह हो गया, गलियां हो गई, नालियां हो गई, सड़कें हो गई, ठीक है। तो ये क्या था, सार्वजनिक स्थल के रूप में आते थे, तो इनकी विशेषताओं के वर्णन करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सभ्यता के बारे में आपने हजारों बार पढ़ा होगा, छठी से लेकर अभी एमए तक में, ठीक है। तो नॉर्मल वही बताना है कि उसका नगर किस प्रकार का था। तो नगर, नगर क्या था, दो भागों में विभाजित था, ठीक है, दुर्ग और निचला शहर के अंदर में, जिसको हम दुर्ग कहते थे, और निचला शहर, दुर्ग मतलब किला भी होता है, तो दुर्ग और निचला शहर, निचला शहर नीचे की ओर गहराई में बसा हुआ था और दुर्ग शहर ऊंचाई पे विकसित हुआ था, ठीक है। दोनों के अगर स्थापत्य को देखते हो तो साथ साथ में मतलब पक्की ईंटों का, कच्ची ईंटों का उपयोग करके, कच्ची और पक्की ईंटों का उपयोग करके इमारतें बनाई गई थी। जो जमीन के नीचे मतलब जो बेस बनाने के लिए, आधार बनाने के लिए कच्ची ईंटों का उपयोग किया गया था और ऊपर में पक्की ईंटों का उपयोग किया गया था। गलियों के मतलब जो घरों के साथ साथ में गलियों का निर्माण किया गया था, घरों के घरों के अंदर में रोशनी के लिए, रोशनदान के लिए खिड़कियों का निर्माण किया गया था, ठीक है। घरों के अंदर में दरवाजा हो, दरवाजा दिए जाते थे, तो दरवाजे किस तरह से होते थे, तो दरवाजे छोटे दरवाजे दिए जाते थे। तो अलग अलग तरह से यहाँ पे आप स्टडी कर सकते हो, उसको बता सकते हो कि किस तरह से जो मोहनजोदड़ो का नगर विन्यास है वो यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो। यहाँ पे हम नॉर्मली देखेंगे तो मोहनजोदड़ो, यहाँ पे जैसे मोहनजोदड़ो नाम है, अगर क्वेश्चन के अंदर में थोड़ा सा चेंजेस कर दिया जाए और यहाँ पे लिख दिया जाए हड़प्पा, ठीक है, तो भी आंसर सेम ही बनेगा, क्योंकि जो मोहनजोदड़ो नगर विन्यास के बारे में हम जब बात, बात करते हैं, मोहनजोदड़ो की बात करते हैं, सिंधु सभ्यता की बात करते हैं, तो इनके अंदर में अल्टीमेटली एक ही नाम से जाना जाता है, हड़प्पा सभ्यता। क्योंकि जब पुरातात्विक विभाग के द्वारा जब खोज किया गया था इन नगरों का, तो सबसे पहला जो स्थल मिलने वाला था वो हड़प्पा था, जिसके कारण से पूरी सभ्यता को, पूरे नगर को हड़प्पा नगर के तौर पर जाना जाता है। तो अगर मान लो यहाँ पे हड़प्पा नगर भी आ जाता ना तो भी आंसर सेम ही बनता, सिंधु नगर आ जाता तो भी आंसर सेम ही बनता, पर मेनली जो मोहनजोदड़ो यहाँ पे यूज किया जाता है, इसका रीजन ये है कि जितने भी नगर थे सबसे ज्यादा विकसित क्षेत्र के तौर पर सबसे ज्यादा नगर के जो प्रमाण मिले कहाँ पे मिलते हैं, मोहनजोदड़ो से मिलते हैं, ठीक है, जिसके कारण से मोहनजोदड़ो का नगर विन्यास पढ़ते हैं।
मोहनजोदड़ो के नगर के अंदर में ऊंचे चबूतरे बने हुए थे, ऊंचे ऊंचे चबूतरों का निर्माण किया गया था। इसके लिए ऊंची पक्की ईंटों का उपयोग किया जाता था। इसका मेन मकसद क्या होता था कि बाढ़ से आने वाले जो खतरे होते थे ना, उसको बचाव के लिए, अगर बाढ़ आएगा तो नीचे नीचे निकल जाए, हम तो ऊंचे बैठे हुए हैं, तो इस तरह के चीज़ों के लिए भी इनका निर्माण किया गया था। आकार नियोजित योजना के आधार पर किया जाता था। जो आकार बनाया जाता था एक प्लानिंग के थ्रू बनाया जाता था कि इस तरीके का प्लानिंग होगा, ठीक है, इस तरीके से बनेगा। तो आकार क्या था, नियोजित आधार पर बनाया जाता था, ठीक है। साथ साथ में घरों का भी जो निर्माण किया जाता था, लेआउट जो बनाया जाता था घरों का विन्यास का, तो उसके लिए भी क्या था, एक नियोजित प्लानिंग के थ्रू ही बनाया जाता था। गलियों का निर्माण प्लानिंग के थ्रू किया जाता था, क्योंकि जो गलियां होती थी एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। जिस जगह पर मैं रहता हूँ दिल्ली के अंदर में, ठीक है, वो टेढ़ी मेढ़ी सांप सीढ़ी वाली गलियां हैं। आगे चलते जाओगे यहाँ से बहुत चौड़ी गली जा रही है, मेन रोड बहुत चौड़ी है, और आगे जाके ऐसा लगेगा कि ना आप किसी गली में घुस गए हो, मेन रोड से सीधा गली के अंदर में आ गए, ऐसा फील हो जाता है बुराड़ी में जहाँ पर मैं रहता हूँ। और गलियाँ खुली हुई हैं, आगे से मान लो अस्सी फुट की आ रही है और लास्ट में जाके बंद है, ठीक है। तो इस तरह से समकोण पे दिल्ली का जो प्लानिंग स्ट्रक्चर है उस तरह का तो बिल्कुल नहीं था मोहनजोदड़ो का, ठीक है। तो मोहनजोदड़ो की जो गलियां होती थी एक दूसरे को क्या करती थी, समकोण पर काटती थी, 90 डिग्री का एंगल बनाती थी, ठीक है। इसका भी एक रीज़न होता था जिससे साफ सफाई करने में आसानी होती थी। और एक तरफ से हवा चली, मान लो पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण किसी भी साइड से हवा चली तो ऑलमोस्ट जो सड़क होती थी ना वो पूरी तरह से क्लियर साफ हो जाती थी, ऑटोमेटिक हवा के कारण ही साफ हो जाती थी, जिससे मेहनत भी कम लगता था लोगों को, ठीक है। इसके कारण से भी इस तरह की चीज़ों का निर्माण किया गया था, ठीक है। यहाँ पे जो गलियां होती थी, गलियों के साथ साथ में नालियों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। घर जैसी बनते थे उनके साथ साथ में नालियों का निर्माण किया जाता था और नालियों के अंदर में जल निकासी व्यवस्था का दिया जाता था। जल निकासी व्यवस्था किस प्रकार की थी कि जल कहाँ पर गिरेगा, जो पानी है, जो वेस्टेज है, वेस्ट पानी किधर जाएगा, तो उसके लिए हौद का निर्माण किया जाता था, ठीक है। हौद बनाया जाता था जहाँ पर जल आकर गिरता था, ठीक है। तो इस तरह की व्यवस्था का निर्माण किया गया था। यहाँ पे देखोगे विदेशी, जो विदेशी संरचनाओं की बात करोगे, विदेशी कच्ची सामग्री उपस्थित देखें देखने के लिए मिलती है। शिल्प कृतियां संग्रहण का साक्ष्य मिलता है कि किस प्रकार से वो रखी गई थी, ठीक है। और जो विलासिता की संरचनाएं हैं वो भी हमें यहाँ पे मिलती हैं, उसकी भी संरचनाओं का प्रमाण यहाँ पे मिलता है। व्यवसायिक विविधता का भी हमें प्रमाण मिलता है, जो व्यवसाय करते थे लोग, ठीक है, जो व्यापार करते थे, जो अलग अलग पेशे में थे, तो उसमें अलग अलग डिफरेंसेस देखने के लिए मिलता है। कोई बड़ी था, कोई लोहार था, कोई चमार था, ठीक है। तो अलग अलग तरह के काम जो लोगों के थे वो यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नॉर्मली यहाँ पे डिफाइन क्या करोगे तो मोहनजोदड़ो जो है उसका नगर किस प्रकार का था, ठीक है। दुर्ग शहर, निचला शहर, दुर्ग ऊंचाई पे बसा हुआ था, निचला नीचे में था। स्नानागार जो सार्वजनिक स्थल के तौर पे आते हैं, गलियां जो सार्वजनिक स्थल पे आते हैं, नली नालियां जो सार्वजनिक स्थल पे आते हैं, जल निकासी जो सार्वजनिक स्थल पे आते हैं, उसको आप यहाँ पे दूसरे वाले में डिफाइन करोगे। ऊपर वाले में आप दुर्ग और निचला शहर को डिफाइन करोगे, किलेबंदी थे, किस प्रकार से किलेबंदी की जाती थी, ठीक है। किलेबंदी का रीज़न क्या होता था वो डिफाइन करोगे। घरों का निर्माण किस प्रकार से किया जाता था, ठीक है, घर किस प्रकार से बनाए जाते थे, ठीक है, छोटे घर बड़े घर दोनों के अंदर में क्या अंतर होता था, ठीक है, दुर्ग और निचला शहर के घरों के अंदर में क्या डिफरेंसेस है वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। और उसके बाद में आपका ऑलमोस्ट अच्छे नंबर के लिए तैयार हो जाएगा एक आंसर, आप उसको उसके अंदर में अच्छे नंबर मिल सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बात करता है प्रारंभिक भारत में नगर के आसपास के स्थानों का विश्लेषण। देखो जो स्टार्टिंग का भारत था उसके आसपास के जो नगर बसे, ठीक है, उस नगर बसे स्थान पे अलग अलग नगर बसते चले गए, तो उसका विश्लेषण करना है हमें, उसके बारे में बताना है। जब हम बात करते हैं प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों के बारे में, तो नगरीय केंद्रों के तौर पर विकसित होते चले गए वो, ठीक है। जो प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों की हम बात करते हैं तो किस तरह के थे वो, तो नगर केंद्र के तौर पर, ठीक है, नगर केंद्र के तौर पर वो विकसित हुए। जब नगर केंद्र की हम बात करते हैं तो क्या थे नगर केंद्रों के अंदर में होता क्या है, तो उनका आकार, ठीक है, आकार किस प्रकार का है, ठीक है, आकार के साथ साथ में हम बात करते हैं किलेबंदी की, ठीक है, जो नगर बसाए जा रहे थे वो किलेबंदी के लिए, किलेबंदी किलेबंदी होने का रीज़न क्या होता था, तो अपनी सुरक्षा, ठीक है, सुरक्षा के लिए वो किलेबंदी जैसी व्यवस्था करते थे। साथ साथ में घर, जो मकानें बनाई जाती थी, अब किलेबंदी तो कर लिए, लोगों के लिए घर, घर का निर्माण किस प्रकार से किया जा रहा है, कच्ची पक्की ईंटों का उपयोग किस प्रकार से किया जा रहा है, घर के अंदर में जो रोशनदान थे, खिड़कियाँ थी वो किस प्रकार से की जाती थी, घरों के अंदर में जो दरवाजे होते थे वो छोटे क्यों बनाए जाते थे, तो अलग अलग यहाँ पे टॉपिक्स आ जाते हैं, इनको भी आप यहाँ पे कवर कर सकते हो। साथ साथ में शिल्प उत्पादन, घरों के अंदर में शिल्प उत्पादन का क्या उपयोग था, नगर के अंदर में शिल्प उत्पादन के अंदर किस तरह से विकसित हुए, ठीक है, वो बता सकते हो। और भी बहुत सारी चीज़ें जो भारत के जो नगर थे, आरंभिक भारत के अंदर में हम बात करते हैं, नगरों के आसपास के जो स्थान थे उसको इस तरह से आप डिफाइन कर सकते हो। यहाँ पे हम बात करते हैं नगर जो किल, नगर, नगर जो होता था वो किलेबंदी क्षेत्र के तौर पे जाना जाता था, किला बंद होता था पूरी तरीके से। कौशाम्बी का किला बंद जो रहित क्षेत्र था वो 25 हेक्टेयर के अंदर में फैला हुआ था, कौशाम्बी का 25 हेक्टेयर के अंदर में। भीटा का जो नगर था, भीटा नगर की हम बात करते हैं तो 5 हेक्टेयर के अंदर में किला बंद उसका फैला हुआ था। स्थलों का आकार बहुत अलग अलग विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती है, ऐसा नहीं है कि सब जगह का सेम था, तो अलग अलग जगह का जो नगर का जो आकार होता था, स्थल का जो आकार होता था वो भिन्न मिलता था, डिफरेंसेस वहाँ पे पाए गए हैं, कुछ बड़े थे कुछ छोटे थे, तो ये भी देखने के लिए मिलती है। किलेबंद की अगर हम बात करते हैं तो अधिकांश जो प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरीय केंद्र थे वो किलेबंद देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है, अधिकांश मतलब ज़्यादातर, पर सभी जो नगर होते थे वो किलेबंद नहीं होते थे, पर जो अधिकांश नगर थे वो किलेबंद थे। किलेबंद का मेन पर्पस क्या होता था कि जो भी बाहरी आक्रमण हो उससे सुरक्षा मिल सके, बाढ़ वाड़ जैसी चीज़ों से बचाव की जा सके, ठीक है, तो मतलब जो भी आने वाला खतरा है उससे बचाव के लिए किलेबंद जैसी चीज़ें का इंतजाम किया जाता था। बसावट क्या थी, दीवार के बाहर भी फैली हुई थी, ऐसा नहीं था किले बंद कर दिया उन्होंने, किला बना दिया तो किले के बाहर में बसावट नहीं होगी, किले के बाहर भी बसावट का बसावट का फैलाव था। कौशाम्बी, मथुरा आदि के अंदर में 15 मीटर ऊंची दीवार, जो किलेबंद की दीवार होती थी वो 15 मीटर ऊंची दीवारों का निर्माण किया गया था। नगर प्राचीर बाढ़ आक्रमणकारियों की सुरक्षा के लिए बनाया जाता था। प्राचीर जो थी वो दो, प्राचीर के अंदर में द्वार, गेट भी, मेन गेट भी बनाया जाता था, जिसके अंदर में पत्थर और कुएं के तालाब, पत्थर मतलब पत्थर के कुआं, पत्थरों से कुआं और तालाबों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। कुएं और तालाब का निर्माण करवाने का रीजन क्या होता था, जिससे जल स्रोत उनका बना रहे, ठीक है, पानी का जो उपयोग है वो करते रहे, सही मात्रा में उनके पास जल स्रोत हो, उसके लिए कुएं और तालाब का निर्माण किया जाता था। जल निकासी व्यवस्था का निर्माण किया गया। जल निकासी व्यवस्था क्या कि हौद जैसी चीज़ें, जो नालियों का निर्माण करना, इन सब चीज़ों के ऊपर में भी जोर दिया गया।
पानी की संपूर्ण व्यवस्था का ध्यान रखना। संपूर्ण व्यवस्था के अंदर में क्या, जल निकासी का भी ध्यान देना, ठीक है, जल स्रोतों के ऊपर में भी ध्यान देना, जैसे कुआं और तालाब का निर्माण करवाना, तो पानी की जो संपूर्ण व्यवस्था थी उसका ध्यान दिया गया, ठीक है। नींव के पत्थर के अंदर में, ठीक है, अस्सी विशाल स्तंभ मिलते हैं हमें, ठीक है। जो नींव डाला जाता था उसके अंदर में बड़े बड़े पत्थरों को स्तंभ के तौर पर लगाया जाता था, जिससे उनका एक तरह से आज के समय हम क्या कहते हैं, पाइलिंग कर रहे हैं। पाइलिंग क्या होता है, जब हम बेस बनाते हैं, किसी मकान का बेस बना रहे हैं, यहाँ पे मान लो पिलर देना है, तो पिलर के नीचे में हम यहाँ पे ऐसे ऐसे कर करके बड़े बड़े बीम दे देते हैं, पाइलिंग करते हैं। तो इस तरीके के वहाँ पे पाइलिंग जैसी व्यवस्था भी हमें बड़े इमारतों के अंदर में देखने के लिए मिलती है, ठीक है। यहाँ पे समझ में आता है। तुम्हारा सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे एंड होता है, इसका आंसर आप ईजिली लिख सकते हो, कुछ ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन का आंसर ऑलमोस्ट सेम ही है, बस वहाँ पे थोड़ा सा नाम आ जाता है मोहनजोदड़ो हड़प्पा, यहाँ पे कोई नाम आता नहीं है, ठीक है, आप उसका आंसर इजीली लिख सकते हो। तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा तीसरा क्वेश्चन कहता है प्रायद्वीपीय भारत में मंदिर नगरों का उदय, उदय के आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब देखो यहाँ पे सिंपल सा इस क्वेश्चन का आंसर मैंने पीछे भी करवाया था, इसमें से अभी तक तीन क्वेश्चन हमने किया है, तीन में से ना दो क्वेश्चन, पहला वाला क्वेश्चन और तीसरा वाला क्वेश्चन, अगर आप MHI 10 का पीछे की वीडियो देखोगे, लास्ट वीडियो जो मैंने डाली थी तीन, तीन चार दिन पहले, उसके अंदर में भी ये दोनों क्वेश्चन थे। तो मंदिर नगरों का हम बात करते हैं, मंदिर नगर थे किस प्रकार के। देखो आज के समय का सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है, अयोध्या के अंदर में राम मंदिर बन रहा है, ठीक है, राम मंदिर बन रहा है। राम मंदिर के अंदर में जय श्री राम यहाँ पे बोलकर शुरू करते हैं, राम मंदिर बन रहा है, तो राम मंदिर के साथ साथ में देखोगे तो वहाँ पे अयोध्या का नया स्टेशन बनाया गया, जो भी मैंने कल वीडियो देखा था, बहुत गजब का रेलवे स्टेशन है अयोध्या का। तो क्या हुआ, राम मंदिर के कारण ही विकसित हुआ ना कि एक तीर्थ स्थल के तौर पर राम मंदिर में लोग आएंगे विजिट करने के लिए, तो अयोध्या का स्टेशन है वो उसका भी नाम होगा, वो बढ़ेगा। तो मतलब एक क्या डेस्टिनेशन सोर्स के तौर पर अयोध्या का जो स्टेशन है उसको विकसित किया गया। राम मंदिर के आसपास में पहले, आज से पहले अगर जाओगे ना पंद्रह बीस साल पहले तक कोई होटल, कोई रहने की स्थल नहीं थे उस तरह का, ठीक है, नॉर्मल बस विजिट करो और आ जाओ वापस। पर अभी हज़ारों होटल्स वहाँ पे बनते चले गए हैं, ठीक है, हज़ारों होटल्स वहाँ पे बनते चले गए, क्योंकि उनको पता है कि राम मंदिर जैसे ही अगले साल स्टार्ट होगा तो लोग यहाँ पे बड़ी मात्रा में आएंगे, ठीक है, होटल में रुकेंगे और वहाँ पे रहेंगे, ठहरेंगे, खाएंगे, पिएंगे, मज़े लेंगे, ठीक है। तो वो चीज़ें कि उसके कारण से होटल क्षेत्र भी विकसित होता चला गया। तो मतलब क्या, अयोध्या विकास कर रहा है, होटल बन रहा है, अयोध्या विकास कर रहा है, ठीक है। साथ साथ में कई तरह के स्कूल, कई तरह के जो बिजनेस जो है, अलग अलग तरह के बिजनेस मॉडल्स वहाँ पे लागू किया जा रहा है, जिसके कारण से उनका फ़ायदा हो सके। और अयोध्या अगर प्रॉफिट करेगा तो किसको प्रॉफिट होगा, यूपी सरकार को प्रॉफिट होगा। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल अगर देखोगे तो वैष्णो देवी का ले लो, शिरडी साईं का ले लो, ठीक है, लाल बाग के राजा का ले लो, किसी भी मंदिर की अगर आप बात करोगे ना, ठीक है, तो वहाँ पे आपको क्या दिखेगा कि वो बहुत ज़्यादा उनके पास में चढ़ावा आ रहा है, ठीक है, उसके आसपास का जो क्षेत्र है बहुत ज़्यादा समृद्ध है। समृद्ध मतलब क्या, आर्थिक तौर पर, क्योंकि जितने ज़्यादा भक्त जाएंगे उतने ज़्यादा वो खर्चा करेंगे, उतना ज़्यादा उनकी इनकम होगी, ठीक है। तो इसके कारण से नगर के आसपास का जो क्षेत्र था बहुत ज़्यादा विकसित क्षेत्रों के अंदर में माना जाता है, ठीक है। ये तो हमने अपना करंट एग्जाम्पल लिया, अब अपने से वापस से टॉपिक पे आते हैं। और भारत में मंदिर नगर का उदय किस प्रकार से है वो उसके बारे में बात करते हैं। नगरों के उत्थान में मंदिर एक महत्वपूर्ण योगदान है। नगर किस तरह से बनते चले गए उसके अंदर में मंदिरों का एक महत्वपूर्ण योगदान के तौर पर जाना जाता है। मंदिरों के जो संसाधन होते थे बड़े और व्यापार के शिल्पों का बड़े, मतलब जो मंदिर के आसपास के जो संसाधन होते थे व्यापार के तौर पे उसका उपयोग किया गया। जैसे मंदिर के बाहर का जो स्थान है किसके लिए भाई, फूल वाला बेचेगा, फूल वाले को जगह बेच दे, ठीक है, फूल वाले को किराए पे दे दे, दस दुकान बना दिया मंदिर के बाहर में, फूल वाला ले लिया, ठीक है, एक थाली वाले ने ले लिया, तो ऐसे करके क्या उसके आसपास का जो क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा विकसित होता हुआ हमें देखने के लिए मिलता है। नगरीय विकास में चोलों की आवासीय राजधानी का विकास भी देखा जाता है, ठीक है। चोलों के द्वारा चोल, चेर, पांड्यन हो गया, ठीक है, विजयनगर हो गया, इनके द्वारा भी मंदिरों का बहुत ज़्यादा निर्माण किया गया, ठीक है, और इनके क्षेत्र को भी ज़्यादा विकसित माना गया मंदिरों के कारण से भी। और जिस समय इनका शासन था उस समय तो था ही विकसित, आज भी जितने भी पुराने मंदिर साउथ इंडिया के अंदर में जाते हो आप तो देखोगे सारे बड़े बड़े राजाओं के द्वारा बनाए गए, और आज भी वो क्षेत्र क्या है सबसे ज़्यादा समृद्ध क्षेत्र के अंदर में, आर्थिक संपन्न क्षेत्र के अंदर में वो उनकी गिनती की जाती है। मंदिर नगरों की स्थापना का जोर दिया गया चोलों के द्वारा में, ठीक है, चोल जो राजा थे उनके द्वारा में मंदिर नगरों की स्थापना पे जोर दिया गया। मंदिर नगर एक वैचारिक आधार से जोड़ा गया, ठीक है। मंदिर नगर की स्थापना के साथ साथ में क्या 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 व्यापक संचार नेटवर्क को जो, जोड़ा गया। व्यापक संचार नेटवर्क क्या होता है? अब देखो जैसे अयोध्या रेलवे स्टेशन बनाया गया तो क्या संचार का नेटवर्क ही तो है, एक जगह से दूसरी जगह आने जाने में इजी हो, ठीक है। वहाँ पे ई रिक्शा जैसी चीज़ सुविधाएं चलाई गई, मंदिर के अंदर में घूमने के लिए अलग अलग पर्यटन वो अलग अलग गाड़ियों का स्टार्ट किया गया, ठीक है। तो कई तरीके से वहाँ पे जो सुविधाएं दी जा रही है ना वो संचार का माध्यम के तौर पर काम करती है। भक्ति से भी तात्पर्य है, मतलब वो प्रेरित हो रहे थे, भक्ति से प्रेरित होकर जो लोग आ रहे थे वहाँ पे नगर का विकास होता जा रहा था, किस तरह से भक्ति भक्ति से प्रेरित होकर नगर का निर्माण कर रहे थे उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। नगरों के विकास में धार्मिक प्रवृत्ति, किस तरह से धार्मिक प्रवृत्ति, किस तरह से जो आ, मतलब रिलीजन नेचर होता है वो किस तरह से नगर को प्रोत्साहित कर रहा था नगर विकास के अंदर में, वहाँ पर हम उसके बारे में डिफाइन करते हैं। चेर, चोल, पांड्यन राजवंशों द्वारा मंदिर निर्माण के अंदर में, नगर निर्माण के अंदर में बहुत बड़ा योगदान माना जाता है। मंदिर नगरों की प्रभुत्व विशेषताएं जो देखी जाती है ग्रामीण नगरीय केंद्र के तौर पे देखा जाता है, जो ग्रामीण नगरीय केंद्र था उसकी प्रमुख विशेषता के तौर पे जाना जाता है। मंदिर के समान मठों का भी विकास किया गया, ठीक है। और जो अगर बात करोगे विजयनगर हो गया, चेर, चोल, पांड्यन हो गया, इन्हीं के समय काल के अंदर में सबसे ज़्यादा मंदिरों का निर्माण किया गया, ठीक है, समझ में आता है। अब देखो जो ये क्वेश्चन है, अगर आप कभी भूल रहे हो कि क्वेश्चन यार इसका आंसर क्या लिखेंगे, ये सर ने इतना सारा बोला, बड़ा बहुत जल्दी जल्दी बोला, समझ में नहीं आया, क्या लिखेंगे आंसर, कैसे बनेगा, तो सिंपल सा इसका मैं लॉजिक बताता हूँ। आपको दो स्टोरी इमेजिन करना है, कल्पना करना है। पहला क्या, आज के समय का कोई भी मंदिर उठा लो, वैष्णो देवी उठा लो, वैष्णो देवी जाते हो तो आज से आपने जो पुराना जो टी सीरीज़ का जो टी सीरीज़ की एक जो मूवी आई थी वैष्णो देवी वाला, ठीक है, वैष्णो श्री वैष्णो देवी ऐसा कुछ करके माता वैष्णो देवी करके मूवी आई थी, उसके अंदर में देखोगे तो वैष्णो देवी के अंदर में आसपास की जगह का बताया गया कि कैसे जा सकते हैं, क्या चीज़ें कैसे हैं, ठीक है। और उस समय का उस मूवी को देखकर आज का आप कल्पना करो तो कितना ज़्यादा बदल गया है। अब क्या है, आप जो वहाँ पे वैष्णो देवी में ई रिक्शा से भी जो गाड़ियाँ होती है बैटरी वाली, उन गाड़ियों से भी ऊपर तक माता रानी के भवन तक जा सकते हो, ईजिली जा सकते हो, ठीक है। ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हो, ऑनलाइन चीज़ें कर सकते हो। वहाँ पे हर जगह पे चप्पे चप्पे पे होटल का निर्माण कर दिया गया है। पहले एक ही रास्ता होता था, अब टोटल चार रास्ते हैं। अब जिस मर्जी रास्ते से जा सकते हो, नीचे से जा सकते हो, ऊपर से जा सकते हो, ऊपर भी तीन रास्ते हैं। तो अलग अलग रास्तों का निर्माण किया गया जिससे आपका जो सफ़र है वो और ईजी होता चला होता जाए, ठीक है। तो इस तरीके से नए नए रास्तों का निर्माण किया गया, ठीक है, वैष्णो देवी के लिए। और इससे क्या हुआ, जब आप नीचे उतर के आते हो कटरा के अंदर में तो पूरा बड़ा सा व्यापार बाजार, सॉरी बाजार देखने के लिए मिल जाएगा आपको, जो रातों भर रात भर खुला रहता है, दिन भर खुला रहता है और वहाँ पे बिक्री हो रही होती है। तो पहले ये सारी चीज़ें नहीं थी, पर अब वो धीरे धीरे विकसित होते जा रहे हैं और उन लोगों का जो निर्भरता है वो वैष्णो देवी टेम्पल पे ही है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे वैष्णो देवी टेम्पल का हम देखते हैं और किस तरह से वो विकसित हो जाए। जम्मू कश्मीर के अंदर में, पूरा जम्मू के अंदर में चार सौ मतलब चार सौ करोड़ से ऊपर का योगदान रहता है, ठीक है, उन मंदिर, वैष्णो देवी मंदिर का जो ट्रस्ट है, वैष्णो देवी ट्रस्ट है, साइन बोर्ड है वैष्णो देवी का, उसका योगदान रहता है। उसी तरह आप शिरडी साईं की बात करो तो उसका भी इसी तरह से पूरा महाराष्ट्र के अंदर में सबसे बड़े योगदान के तौर पे देखा जाता है। लाल बाग के राजा की भी इसी तरह से योगदान देखा जाता है। तो उसके आसपास का क्षेत्र किस तरह से विकसित हुआ, वैष्णो देवी जिस जगह पे है वहाँ पे उतने ज़्यादा साधन नहीं हुआ करते थे, पर वैष्णो देवी मंदिर के कारण से मेट्रो जो ट्रेन रेलवे स्टेशन बनाया गया वो वीआईपी एकदम बना। आसपास में जो रेलवे कनेक्टिविटी की गई, ठीक है, उस जगह पे उससे अच्छी अच्छी जगह जो है भारत के अंदर में, वहाँ पे रेलवे कनेक्टिविटी उतनी अच्छी नहीं है जितनी वैष्णो देवी पे की गई, क्योंकि पता है लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में आ रहे हैं तो यहाँ पे ज़रूरत है, ठीक है। तो इस तरीके से किस तरह से विकास हो रहा है वो आप यहाँ पे कल्पना करके प्रारंभिक भारत का, प्रायद्वीपीय भारत का आप बता सकते हो। चलो यहाँ पे क्वेश्चन भी मैं क्वेश्चन पेपर में से लेता हूँ आपके लिए, देखते हैं कितने स्टूडेंट को पता है, और पहले कई बार मैं बता चुका हूँ इस क्वेश्चन का आंसर। प्रायद्वीपीय भारत का मतलब क्या होता है, ठीक है, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि प्रायद्वीपीय भारत का मतलब क्या होता है, ठीक है। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को इसका आंसर पता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करूं तो यहाँ पे हम बात करते हैं उत्तर गुप्तकालीन नगरीय नगरीय की प्रमुख विशेषता बताइए। अब गुप्त काल के अंदर में जो नगर थे उसकी विशेषता क्या थी उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। नगरीय स्थान ग्रामीण स्थान से अलग होता था ये माना गया, ठीक है। नगर और ग्राम के अंदर में डिफरेंसेस होते थे उत्तर गुप्तकालीन के अंदर में।
गांव की तरह कृषि योग्य भूमि या चारगाह नहीं होता था नगरों के अंदर में, ठीक है। नगर विशेषता के अंदर में आप देखोगे उसके मापदंड क्या थे, तो खंदक एक मतलब खंदक, किलाबंद, ठीक है, किलाबंद या फिर घरों का बड़ा आकार, शिल्प या कार्यकलाप जैसी व्यापारिक आदि जो गतिविधियां होती थी वो नगरों को डिफाइन करती थी, उसके एक मापदंड का आधार था। क्या था नगर, क्या होगा भैया, तो बहुत ज़्यादा विकसित होगा, घने आबादी वाला क्षेत्र होगा, घरों का आकार बड़ा होगा, शिल्प कार्य में लोग लगे होंगे, ठीक है, शिल्प क्रियाकलाप में जो लोग लगे होंगे, अलग अलग तरह के कार्य कर रहे होंगे, व्यापार आदि में लोग लगे होंगे। गांव के अंदर में उस तरह के लोग नहीं दिखेंगे, सब खेती कर रहे तो खेती कर रहे हैं, सबके घर में गेहूं है तो सबके घर में गेहूं है, इस तरह से चीज़ें देखेंगे। बट यहाँ पे शहरों के अंदर में, नगरों के अंदर में इस तरह की व्यवस्था नहीं थी। सभी बसावटों के अंदर में नगरीय जो भी बसावट हमें देखने के लिए मिलती है, सभी बसावट को आप नगर नहीं मान सकते कि ये भी नगर है वो भी नगर है, ऐसा नहीं मान सकते, ठीक है। आज हमारा जो गाँव है, जहाँ पे मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, जिस जगह पे है, मैं दिल्ली में जिस जगह पे रहता हूँ वहाँ से ज़्यादा अच्छे मकान हमारे गाँव में अब बन चुके हैं। सबने अपना अपना घर तोड़ ताड़ के नया घर बनाया और बहुत अच्छे वीआईपी लिफ्ट विफ्ट लगाकर बड़े बड़े बना लिए, बट वो नगर नहीं है, वो भी गांव ही है, क्योंकि उतना वो सुविधा वहाँ तक पहुँचा नहीं है। यहाँ पे भले छोटे छोटे घर हैं, ठीक है, हर दस दिन पे रोड तोड़ रहा होता है, कोई दिक्कत नहीं है, केजरीवाल जी चलता रहता है, बट फिर भी ये नगर है, क्योंकि यहाँ पे जो सुविधाएं हैं, जो चीज़ें हैं, अलग अलग कार्य क्षेत्र में जो लोग हैं, व्यवसाय हैं, जो कार्य में विभिन्नताएँ हैं, ठीक है, लोगों के जो अलग अलग वर्क प्रोस्पेक्टिव है, वो उसको नगर बनाता है, ठीक है, पर वो गाँव है, ठीक है, समझ में आता है। नगरीय जो है, नगर होता क्या है, तो नगर के अंदर में बात करते हैं कि विनिमय और विनि विनियोग के बारे में जो बताता है उसे हम नगर कहते हैं। जहाँ पे विनिमय किया जा सकता है, एक चीज़ के बदले में दूसरा चीज़ दिया जा सके, उसको हम नगर के तौर पे डिफाइन करते हैं। प्रारंभिक भारत का, उत्तर गुप्तकालीन भारत की बात करें, आज के समय का मत लेके चलना कि भैया मैं अनाज दे रहा हूँ, अनाज के बदले में मुझे दूध दे दो, ऐसा तो होगा नहीं आज के समय में। तो आरंभिक भारत का हम बात करते हैं, उत्तर गुप्तकालीन की भारत का बात करते हैं कि नगर होता क्या था, तो जहाँ पे विनिमय चीज़ें चल सके, विनिमय मतलब क्या, बार्टर सिस्टम, एक चीज़ के बदले में दूसरा चीज़ लेना देना, ठीक है, उसको हम विनिमय कहते हैं। दक्षिण भारत के अभिलेखों में इन केंद्रों का जिक्र किया जाता है कि किस तरह के नगर केंद्र हुआ करते थे, ठीक है। श्रेणी और अन्य समुदाय के बारे में विवरण मिलता है कि कौन कौन से श्रेणियों में बटा हुआ था नगर, उसके बारे में हमें जानकारी मिलता है। पुरातात्विक स्थल और स्थलों के परिसर के आकार, संरचनाओं के प्रकार, औद्योगिक व्यापारिक कार्यकलाप के आधार पर नगरीय को चिन्हित किया गया, ठीक है। नगर को किस तरह से डिफाइन किया गया, तो जैसे कार्य जो भी व्यापार कर रहा है व्यक्ति, किस तरह का व्यापार कर रहा है, उनके घरों का आकार किस प्रकार का है, सार्वजनिक स्थल किस प्रकार के हैं, ठीक है, औद्योगिक स्थल किस प्रकार से, औद्योगिक क्या उद्योग कर रहा है वो, ठीक है, और जो स्थलों का परिसर किस प्रकार का है, पुरातात्विक स्थल किस प्रकार के हैं, उनके आधार पर नगरों को चिन्हित किया गया, मार्क किया गया कि हाँ जी ये वाला जो स्टेट है ये नगर है, ये वाला जो इलाका है ये नगर के अंदर में आएगा, ठीक है, इसके आधार पर नगरों का निर्माण किया गया, ठीक है।
साथ साथ में हम बात करते हैं पुरातात्विक स्थल के आधार पर, जो मतलब पुरातात्विक स्थल के आधार पर नगरों को चिन्हित किया गया। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के अंदर में अनेक भौतिक भौतिक अवशेष मिले जिसको हम नगर के अंदर में काउंट करते हैं। बानगढ़, महा महास्तगढ़, ठीक है, मंगोल कोट और जैसे अनेक स्थल भी हैं जो नगरीय प्रकृति के साथ बसावटों के अंदर में विकसित माने जाते हैं, जिसको हम नगरों के अंदर में काउंट करते हैं। चोल काल के दौरान में अनेक मंदिर के आसपास का स्थल विकसित हुआ, वो भी नगरों के तौर पे काउंट किए गए। जो मंदिर के आसपास का क्षेत्र विकसित होता चला गया वो भी मंदिर ओ, नगरों के नगरीकरण के अंदर में काउंट किया गया। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे हमारा चौथा क्वेश्चन भी एंड हो जाता है और इसमें अच्छे नंबर अच्छे से एक्सप्लेन करोगे उत्तर गुप्तकालीन की नगरीय व्यवस्था को तो आपको अच्छे नंबर मिल जाएगा, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा आता है सिक्स्थ, फिफ्थ को हमें ड्रॉप करते हैं क्योंकि वो टिप्पणी वाला क्वेश्चन है। सिक्स्थ क्वेश्चन के अंदर में हम बात करते हैं शाहजहानाबाद। शाहजहानाबाद मतलब दिल्ली, ठीक है। तो दिल्ली की हम बात करें तो दिल्ली का उदाहरण से कहता है कि मुगलकालीन नगरों का विन्यास, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, पीछे हमने मोहनजोदड़ो का लेआउट बताया था कि किस प्रकार का था। अब यहाँ पे हम बताना है मुगलकालीन जो मुगलों के नगर थे उनका लेआउट बताना है कि किस प्रकार का था। ब्लूप्रिंट सबके सामने यहाँ पे रखना है। तो देखो सबसे पहले तो देखो शाहजहानाबाद मतलब दिल्ली, तो ये जो है ना दिल्ली से कंपेयर करते हुए देखना है कि दिल्ली के अंदर में किस तरह की व्यवस्था मुगलों के द्वारा लाई गई, ठीक है, जो शासन काल के अंदर में, ठीक है, सल्तनत काल के अंदर में या मुगल कालीन टाइम पीरियड में दिल्ली के अंदर में शाहजहानाबाद के अंदर में किस तरह की व्यवस्था थी और जो भी मुगल नगर बने वो किस तरह से विकसित हुए। तो सबसे पहले तो देखो मुगल नगर के अंदर में जो भी नगर थे वो शक्ति और सत्ता के केंद्र के तौर पर जाने गए, ठीक है, शक्ति और सत्ता के केंद्र पे जाने गए, क्योंकि भैया जो भी पावर और सोर्स होगा वो नगर से ही कंट्रोल किया जाएगा। राजा कहाँ बैठेगा? नगर में बैठेगा। और राजा का जो भी फरमान है वो सर्वमान्य थे, सभी के लिए मान्य माने जाएंगे। तो मतलब शक्ति और सत्ता के केंद्र के तौर पे जाना गया, जिसका नगर पे कब्जा उसी का राज, ठीक है। राजधानी की भव्यता, जो राजधानी का निर्माण किया गया वो बहुत ज़्यादा भव्य बनाने के ऊपर में जोर दिया गया। रीज़न ये रहता था कि भैया यहाँ पे तो राजा बैठ रहा है ना, यहाँ पे गंदगी फैला के रखोगे तो यहाँ पे तो कम से कम विकसित करो, तो यहाँ पे राजधानी को भव्य बनाने की कोशिश की जाती थी। शक्ति का प्रतीक, जो नगर होते तो क्या करते थे, शक्ति का प्रतीक माना जाता था। जो भी उसके आसपास में मनसबदार हुआ करते थे, देखते थे इतना अच्छा, इतना अच्छा विकसित है, इतना सारा चीज़ है, तो शक्ति का प्रतीक भी माना जाता था। दिल्ली की अगर हम बात करते हैं, दिल्ली के अंदर में क्या सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, हर तरह की सुविधाएं हैं, ठीक है। लोक लोकसभा, विधानसभा, ठीक है, राष्ट्रपति हाउस हो गया, प्रधानमंत्री और भी बाकी जो मंत्री है वो यहीं पर रहते हैं, ठीक है। तो ये उसको शक्ति को प्रदर्शित करता है। किसी को भी, किसी भी, अगर केरल में किसी को कुछ हुआ, ठीक है, तो सबसे पहले आ जाएगा भैया दिल्ली, दिल्ली से ही मैं बात करूंगा सुप्रीम कोर्ट तक। केरल में उसकी सुनवाई नहीं हुई ना, हाई कोर्ट में मना कर दिया, ठीक है, तो कहाँ पे पहुंचेगा भैया? दिल्ली पहुंचूंगा, क्योंकि दिल्ली के सुप्रीम कोर्ट में जाकर आप अपील करूंगा, ठीक है, और सबसे ऊंची अदालत में आपको ले जाकर घसीटूंगा, ठीक है। ये बात दिल्ली तक जाएगी, ऐसे करके आपने कई सारी फिल्मी डायलॉग सुना होगा, ठीक है। तो नगर का क्या है, दिल्ली तक जाएगी। जब हम बोलते हैं ना ये बात दिल्ली तक जाएगी, तो मतलब क्या, दिल्ली को हम शक्ति प्रदर्शित कर रहे हैं कि दिल्ली में कितना पावर है, दिल्ली में कितना पावर है, दिल्ली में क्या चीज़ है, वो हम डिफाइन करते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
शाहजहानाबाद को जो बड़ी मस्जिद बनाने की कोशिश की गई, ठीक है, एक मस्जिद थी, पुरानी मस्जिद थी, उससे बड़ी मस्जिद, जो सबसे बड़ी मस्जिद बनाने की कोशिश दिल्ली के अंदर में की गई, जामा मस्जिद का निर्माण करना, ठीक है, ये दिखाता है मुगलकालीन जो नगर का आधार था किस प्रकार का वो बताता है। शाही महलों के अंदर में शाही दर्शन दरगाह, ठीक है, जिसे हम झरोखा दर्शन भी कहते हैं। राजा महाराजा कहता है छज्जे पे आकर दर्शन देते थे, आजकल छज्जा छज्जी जो हमारे घर के अंदर में होता है, ठीक है, ऐसे दिन पर खड़े रहते हैं, वहाँ पे अलग से निर्माण किया जाता था। पितृसत्तात्मक नौकरशाही व्यवस्था का भी हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। पितृसत्तात्मक नौकरशाही व्यवस्था क्या होता है, जो I S I P S officer होते हैं, एक तरह से मान लो नौकरशाही व्यवस्था के अंदर में आते हैं। पितृसत्तात्मक मतलब क्या, विदाउट Exam उसका लड़का बन जाएगा I S I P S, फिर उसका लड़का बन जाएगा, फिर उसका लड़का बन जाएगा, मतलब एक ही फैमिली के अंडर में वो चीज़ें चलती रहेंगी। तो पितृसत्तात्मक नौकरशाही व्यवस्था में देखने के लिए मिलती है। शाही महल का विस्तार किया गया, जो धीरे धीरे क्या था, जितने भी शाही महल महल होते थे उनका विस्तार किया चल कर, करता चला गया। पेशेवर संस्कृ जो दरबारी संस्कृति के अंदर में प्रभुत्ता देखने के लिए मिलती है। दरबारी संस्कृति जो होती थी उसका प्रभुत्व आसपास में दबदबा वहाँ पे देखने के लिए मिलता है, संस्कृति दबदबा देखने के लिए मिलता है। पेशेवर समृद्ध छोटे व्यापारी और भिन्न श्रेणी के मनसबदार देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। धीरे धीरे जो छोटे छोटे मनसबदार थे वो आ जाते हैं वहाँ पे सामने। बर्नियर के द्वारा कहा गया कि जो भारतीय नगर थे वो कंपेयर कर रहा है, बर्नियर यहाँ पे कंपेरिजन के लिए आता है कि जो भारतीय नगर थे वो शिविर समान थे, ठीक है, एक मात्र कैंप के समान थे, शिविर के समान थे, ठीक है, शिविर मात्र वो भारतीय नगरों को मानता था, ठीक है। धार्मिक स्थल का निर्माण किया गया, अलग अलग मस्जिदों का निर्माण, मंदिरों का निर्माण, ठीक है, तोड़ा गया, बनाया गया। तो उसका मेन रीजन क्या होता था कि उसके आसपास का स्थल जो है विकसित हो सके। चौकों का निर्माण किया गया, जहाँ पे चौराहा चौक का निर्माण किया गया, जहाँ पे विकास हो सके इसके लिए, ठीक है। सराय, सराय क्या, व्यापारी दूर से आ रहे तो उनको ठहरने के लिए सरायों का निर्माण किया गया। नगरों में उत्थान, ठीक है, नगर का उत्थान, जिस तरह नगर कहीं पे कुछ नुकसान हो रहा है या फिर नगर का विकास करना है, लोगों की जनसंख्या बढ़ रही है, तो नगरों का उत्थान किया गया, नगर को विस्तारित किया गया, विस्तार दिया गया, ठीक है। नगरीय परिदृश्य का निर्माण किया गया, किस तरह से नगर बनाया जा सकता है उसके लिए ब्लू प्रिंट एक लेआउट बनाया गया, ठीक है। और योजना और किलेबंदी आकार से, ठीक है, योजनाबद्ध तरीके से नगरों का निर्माण किया गया। तो ये आप इस तरीके से मुगलकालीन नगरों को बता सकते हो, डिफाइन कर सकते हो। अगला जो क्वेश्चन आता है हमारा, क्वेश्चन आता है सेवेंथ, कोचिन के संदर्भ में बंदरगाह और नगरीय विशेषताएं के बारे में हम बताना है। जो देखो कोचिन है क्या, ठीक है, तो कोचिन क्या एक केरल के अंदर में एक छोटा सा जगह है जिसको हम कोचिन के तौर पे जानते हैं। तो इसका नगर किस तरह से विकसित हुआ उसके बारे में बात करते हैं। तो पश्चिमी पश्चिम में जल चैनल, जो समुद्र के आसपास का जो क्षेत्र है, जल चैनल के बीच में कोचिन का विकास और सामाजिक और आर्थिक श्रृंखला के रूप में होता है, ठीक है। किस तरह से सामाजिक और आर्थिक विकास हो रहा है, और वो केरल के अंदर में पड़ता है कोचिन, ठीक है, और जल जो चैनल है उससे सटा हुआ है, तो वहाँ पे किस तरह से विकास हुआ उसके बारे में हम बात करते हैं।
ठीक है, तेरह सौ इकतालीस में, तेरह सौ इकतालीस में भयंकर बाढ़ के कारण से, ठीक है, बहुत बड़ा बाढ़ आता है, उसके बाद से कोचिन का उदय हो देखने के लिए मिलता है और एक मुहाने पे, समुद्र के मुहाने पे, किनारे पे इसका उदय होता है। निर्माण जो इसका मतलब किया जाता है तेरह सौ इकतालीस के अंदर में एक भयंकर बाढ़ के बाद से इसका निर्माण होता है। ठीक है, ये पेर, पेरियार, ठीक है, पेरियार नदी के जो उत्तरी शाखा से बहकर फ्रेगनार के बंदरगाह में जमा हो गया था। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे जो लेलुन समुद्री निकास मार्ग था, ठीक है, निकास मार्ग बना। कोचिंग बंदरगाह इसके बाद में अस्तित्व में आता है और तेरह सौ इकतालीस में जाकर मान के चलो कोची बंदरगाह अस्तित्व में आता है। इससे पहले जो स्थिति थी वो एक बाढ़ आता है, खाली ज़मीन थी, बाढ़ आता है, दह जाता है पूरा, जो भी था वहाँ पे सब कुछ नाश हो गया। उसके बाद तेरह सौ इकतालीस में धीरे धीरे कर कर इसका विकास होना शुरू होता है। यहाँ पे राजमहल, राजा का महल भी बनाया गया। ठीक है, आसपास के आर्थिक क्रियाकलाप के लिए अलग तरह के चीज़ों पे जोर दिया गया। राजा के निवास के जो निवास था देसी वाणिज्यिक बसावटों के श्रृंखला के आधार पर किया गया था। ठीक है, यहाँ पे अश्वेत जो अश्वेत यहूदी भी आकर बसने लगे थे। ठीक है, पुर्तगालियों ने नगरों के स्वामित्व के ऊपर में स्वामित्व प्रदान किया, प्रदान करने का प्रयास किया। जो यहूदी लोग थे वो यहाँ पर आकर रहते थे। कोचिन की प्रारंभिक काल में जो किला था केंद्रीय सत्ता पर आधारित था, जो किला था केंद्रीय सत्ता के तौर पर आधारित था। यहाँ पर फैक्ट्री के अंदर में काली मिर्च तोलने का स्थान था। ठीक है, काली मिर्च की खेती यहाँ पे बहुत ज़्यादा होती थी और विदेश से लोग काली मिर्च के लिए यहाँ पे आते थे। फ्रांसीसियन मठ और अस्पताल भी यहाँ पे देखा जाता है। कोचिन नगर का जो मैनुअल किला के आसपास का जो क्षेत्र था, कोचिन नगर के यूरोपियन हिस्सा पंद्रह सौ इकतीस के अंदर में राजनीतिक मुख्यालय के तौर पर विकसित किया गया। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे कोचिन नगर का किस प्रकार से विकास हुआ, कोचिन किस तरह से विकसित हुआ, उसको यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हो। अगला क्वेश्चन आता है रेलवे नगर और हिल स्टेशन के बारे में। ठीक है, अब देखो रेलवे नगर की आप बात करते हो कि रेलवे नगर है क्या, तो यहाँ पे हम नॉर्मली हम बताते क्या है कि भारत का रेलवे का विकास किस प्रकार से हुआ। ठीक है, भारत में जैसे उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में अंग्रेजों के द्वारा ही रेल लाया गया, तो रेल लाने का मेन रीज़न क्या था? उन्नीसवीं शताब्दी में रेल आए तो रेल आने का मेन रीज़न क्या था कि एक जगह से दूसरी जगह सामान को ढोया जा सके। ठीक है, भारत को खाली किया जा सके, भारत के सामान को चोरी करके एक जगह से दूसरी जगह ले जा सके। मान लो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में एक बहुत बड़ा सोने की खदान है, ठीक है, अंग्रेज हैं उस समय पे, अब उनको सोना उठा के ले जाना है ब्रिटेन, तो समुद्री मार्ग से ही ले जाएंगे। ठीक है, उस समय प्लेन तो थे नहीं, समुद्री मार्ग से ले जाएंगे तो क्या एक एक किलो ढो ढो के ले जाएंगे? यहाँ पे गुजरात के साइड में समुद्र है या फिर बंगाल के साइड में समुद्र है, ठीक है, या फिर नीचे की साइड में, तो एक एक किलो तो ले नहीं जाएंगे। तो उन्होंने क्या किया, रेल बनाया कि रेल में एक बार में डालो, ज़्यादा ज़्यादा माल यहाँ से उठा के लेके चले जाओ एक जगह से दूसरी जगह। तो किस तरह से रेलों का विकास हुआ, रेलों के अंदर में अलग अलग तरह की जो सुविधाएं थी उसका विकास किया जाने लगा। ठीक है, और वही विकास यहाँ पे रेलवे नगर के तौर पे विकसित होता है। रेलवे की कॉलोनियाँ जो बनाई गई अलग अलग तरह की कॉलोनियाँ, नगर, ठीक है, वो रेलवे नगर के तौर पर जाने गए। हिल स्टेशन क्या होते हैं, तो जो अंग्रेजी का मतलब जो अंग्रेज आए तो उन्होंने भारतीय वातावरण के अंदर में वो फिट नहीं हो पा रहे थे, तो उन्होंने क्या किया, अलग अलग राजधानियाँ बनाने का फैसला किया।
तो समर जो राजधानी होती थी अलग होती थी, विंटर की राजधानी अलग होती थी, ठीक है। ग्रीष्म की राजधानी गर्म, जो मतलब गर्मी के मौसम में ठंडी जगहों पे वो शिफ्ट हो जाती थी राजधानी, और गर्मी के मौसम में गर्म जगह, गर्मी के मौसम में ठंडी जगह पे, ठंडी के मौसम में गर्म जगह पे, इस तरह से चेंजेस होती रहती थी, जिससे वो भारत के इन्वायरमेंट में अच्छे तरीके से रह सके। किस किस को बनाया जाता था? ऊटी को कभी बना लिया, कभी इसी, कर, कभी जम्मू कश्मीर के अंदर में जो भी जगह थे उनको बना लिया कि भैया ये वाली राजधानी रहेगी अब। तो इस तरीके से राजधानी को शिफ्ट किया जाता था। तो हिल स्टेशंस के कारण में भी, जैसे मान लो दिल्ली राजधानी है विंटर की, ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, श्रीनगर को बना लिया उन्होंने समर की राजधानी, वो समर की राजधानी बना लिया। तो दिल्ली तो विकसित हुआ ही हुआ, साथ साथ में यहाँ पर ये भी विकसित हो गया, श्रीनगर भी विकसित हो गया। तो किस तरह से वहाँ पर नगरों का केंद्र विकसित हुआ वो आपको कल्पना करके या फिर जो भी एग्जाम के अंदर में आप पढ़ सकते हो अपनी बुक के अंदर में सब पढ़कर वहाँ पर डिफाइन कर सकते हो। अगला क्वेश्चन आता है, औपनिवेशिक भारतीय शहर के अंदर में आधुनिकता को चिन्हित कीजिए। अब देखो, औपनिवेशिक शहर के अंदर में जब हम बात करते हैं आधुनिकता की बात करते हैं, तो किस तरह से उद्योग क्रांति हुई, किस तरह से औद्योगिक क्रांति के साथ साथ में नए नए चीज़ों का उपयोग किया जाने लगा, तकनीकों का किस तरह से विकास हुआ, उसके कारण से हम मान के चलते हैं कि ये औपनिवेशिक शहर में आधुनिकता का उपयोग था, ठीक है। आधुनिकता का दृश्य में देखने के लिए मिलता है। नगरों का जो निर्माण किया जा रहा था वो क्या था, योजनाबद्ध तरीके से निर्माण किया गया, आगे आने वाली सुरक्षाओं को देखकर निर्माण किया गया, ठीक है। औद्योगिक के लिए नई नई इंडस्ट्रीज का स्टार्ट किया गया और उनके आधार पे नई नई तकनीकों का उपयोग किया गया, ठीक है, जिसके आधार पर किस तरह से भारतीय शहर में विकास हुआ उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। तो सिंपल से आपको डिफाइन क्या करना है कि आप एक टाइम पीरियड को इमेजिन कीजिए जहाँ पे उपनिवेशिक काल है भारत के अंदर में, साथ साथ में आधुनिकता का समय चल रहा है, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हो चुकी है, नई नई तकनीक उपयोग किया जा रहा है, नई नई तकनीक आ चुकी है मार्केट के अंदर में, उसके बेसिस पे भारतीय नगर किस तरह से बनते जा रहे हैं वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है, ठीक है। समझ में आता है। यहाँ पे दोस्तों ये वाला question paper भी एंड होता है। आप सभी व्यूवर्स से मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपका एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब क्या होता है, हमें मोटिवेशन मोटिवेट करता है कि हम और अच्छे से मेहनत कर सके और आपके लिए वीडियोस बना सके, ठीक है। आप यकीन नहीं मानोगे जितने व्यूवर्स होते हैं उसमें से सिर्फ दस परसेंट ही होते हैं जो लाइक करते हैं, दस परसेंट भी शायद मैंने ज़्यादा बोल दिया गलती से, ठीक है, बहुत कम मात्रा में, ठीक है। सौ व्यूज़ में से अगर आप नए सौ व्यूवर्स हैं तो सौ में से मान के चलो दो या चार होते हैं जो सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पे मोटिवेशन, मोटिवेशन नहीं आता, वहाँ पे डीमोटिवेट होते हैं। तो अगर आप वीडियोस को देख रहे हो, अगर आपको लगता है ये वीडियो हेल्पफुल है, रियली कहीं ना कहीं आपकी मदद करेगा, तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और The E nub पर हज़ार से ज़्यादा वीडियोज़ हैं, आप उन वीडियोज़ से भी अपना स्टडी कर सकते हो, उन वीडियोज़ से भी पढ़ सकते हो, आपको वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.